Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए Copyright Free म्यूज़िक कैसे डाउनलोड कर सकते हो। मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा, अगर आप उस तरीके से डाउनलोड करोगे तो आपकी वीडियोस में कोई भी कॉपीराइट की प्रॉब्लम नहीं आएगी। क्योंकि कई बार हम बिना सोचे समझे अपनी वीडियो में कोई भी म्यूज़िक यूज़ कर लेते हैं, जिससे कुछ टाइम बाद हमारी वीडियो में कॉपीराइट की प्रॉब्लम आती है। तो आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आपको ये वीडियो पूरी लास्ट तक ज़रूर देखनी है। मैं आपको इसमें हर एक स्टेप बिल्कुल क्लियर करके बताऊंगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है और किन किन तरीक़ों से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें समझाई हैं और मैं आपको सारी चीज़ें फ़ोन पे ही करके दिखाऊंगा। आप फ़ोन से ही डाउनलोड कर पाएंगे अपने यूट्यूब वीडियोस के लिए कोई भी Copyright Free म्यूज़िक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें, ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपके सामने मेरी फ़ोन की स्क्रीन आपको दिखाई दे रही होगी साइड में। तो इसमें हमें सबसे पहले क्या करना है, ये क्रोम ब्राउज़र है, इसके अंदर जाना है और यहाँ पे हमें टाइप करना है W W W dot youtube dot com. तो यहाँ पे अपने आपको जो भी आपने यूट्यूब अकाउंट है, जो भी आईडी है, उससे लॉगिन कर लेना है अपने यूट्यूब अकाउंट में। मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है अपने एक डमी अकाउंट से आपको सिखाने के लिए, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको यहाँ पे ये थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं राइट कॉर्नर में, इनके ऊपर क्लिक करना है और इसे डेस्कटॉप साइट में कन्वर्ट कर लेना है, ठीक है। तो ये सबसे पहले डेस्कटॉप साइट में बदल देनी है हमको। तो ये कुछ ऐसी दिखाई देगी। तो आपको इसमें यहाँ पे ये राइट कॉर्नर में आप देख सकते हैं आपका आइकन जो है, इसके ऊपर क्लिक करना है आपको, ठीक है। और यहाँ से आपको यूअर चैनल के अंदर जाना है, ठीक है। ये यूअर चैनल आ गया। उसके बाद आपको यहाँ पे एक ये कस्टमाइज चैनल का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। ये जो ऑप्शन है आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आएगी, इसमें आपको कंटिन्यू टू स्टूडियो पे क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ये वाली स्क्रीन आ जाएगी। इसमें आपको मैं जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ लेफ़्ट साइड में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। इसमें आपको सबसे नीचे लास्ट में मिल जाएगा ये लाइब्रेरी का ऑप्शन, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको कितने सारे म्यूज़िक यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। फ्री म्यूज़िक लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ फ्री म्यूज़िक, और यहाँ पे कितने सारे साउंड ट्रैक्स आपको दिखाई दे रहे हैं। अब इसमें मैं सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे सर्च और फिल्टर का लाइब्रेरी का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस किस तरीके से आप इसे सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आप कोई ट्रैक टाइटल डाल के सर्च कर सकते हैं, या फिर आप मूड के अकॉर्डिंग, अपने मूड के अकॉर्डिंग कोई आपको सॉन्ग चुनना है तो वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। आर्टिस्ट नेम से सर्च कर सकते हैं, ड्यूरेशन से सर्च कर सकते हैं, आपको कितनी ड्यूरेशन का चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे आपको मूड से सर्च करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने सारे मूड वाले हैं। तो आपको जैसा जो सा मूड हो वैसा आप यहाँ पे सिलेक्ट करके अप्लाई कर देंगे तो वही वाली लिस्ट आपके सामने ओपन हो जाएगी। अब इसमें मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ। यहाँ पे आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये दो ऑप्शन आते हैं, एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर और एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। सबसे पहले इन्हीं के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। तो आप अगर एट्रीब्यूशन नॉट रिक्वायर वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके सामने काफ़ी सारी लिस्ट आ जाती है। और यहाँ पे आप, यहाँ पे दिखा दूँ मैं आपको, लाइसेंस टाइप में ये यूट्यूब है। तो इसका मतलब है अगर आप इस म्यूज़िक को यूज़ करेंगे तो आपको कोई भी क्रेडिट नहीं देना पड़ेगा किसी को भी, ठीक है। तो एट्रीब्यूट नॉट रिक्वायर्ड का मतलब यही है। उसके बाद आप यहाँ से, मैं आपको दूसरे वाला भी बता देता हूँ, यहाँ पे एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड, तो यहाँ पे आपको सामने काफ़ी सारी लिस्ट आ जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो लाइसेंस टाइप है इसमें क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस दिखा रहा है। तो इसका मतलब आपको इसमें, अगर आप इसमें से कोई भी सॉन्ग चूज़ करते हैं तो आपको इसमें उसको क्रेडिट देना पड़ेगा। तो उसको क्रेडिट देने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ से सीसी वाले ऑप्शन के ऊपर जाना है और आपके सामने कुछ ऐसी विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको ये सिंपली ये कॉपी का ऑप्शन है, आपको यहाँ से इसको कॉपी कर देना है सिंपली और अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देना है। जहाँ आप डिस्क्रिप्शन लिखते हैं उसमें नीचे लास्ट में आपको ये कॉपी करके पेस्ट कर देना है, ठीक है। इस तरीके से आप ये दोनों तरीके हैं इसमें क्रेडिट देना और बिना क्रेडिट के कैसे करते हैं आप समझ गए होंगे अब। और तो इसमें मैं आपको डाउनलोड करना भी बता देता हूँ। जैसे आपको किसी म्यूज़िक को डाउनलोड करना है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ये एडिट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको जस्ट क्लिक कर देना है और ये देख सकते हैं आप मेरे फ़ोन में डाउनलोड होना ये शुरू हो गया है। तो आप जिसको भी डाउनलोड करना है आप उसको यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे ये डाउनलोड का ऑप्शन आ जाता है। यहाँ पे यहाँ से उसे ईज़िली अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप कहीं दूसरा तरीका भी है इसका एक, आप यूट्यूब चैनल के ऊपर सर्च कर सकते हैं कि नो कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक, तो वहाँ पे आपको काफ़ी सारी वीडियोस आ जाएंगी। आप उन वीडियोस को भी अपने वीडियो के अंदर डाल सकते हैं उन सॉन्ग्स को भी, और उसके लिए आपको उनका क्रेडिट देना पड़ेगा उसको, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए copyright free music download कर सकते हो और उसे अपनी वीडियोस के अंदर यूज़ कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा, आपको पता लग गया होगा कि आप कैसे अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए कोई भी copyright free music download कर सकते हैं। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे एक लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.